अस्सलाम दोस्तों, आज हम 15 बेबी गर्ल्स नेम्स के बारे में जानेंगे जिनका कुरान में डायरेक्ट या इनडायरेक्ट जिक्र हुआ है, जो कि खूबसूरत और मुनफरद नाम है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला नाम है ज़हरा। ज़हरा का मतलब होता है चमकदार या फिर खूबसूरत, यानी इंग्लिश में ब्राइट एंड ब्यूटीफुल। अगला नाम है इनारा। इनारा का मतलब होता है रोशनी यानी लाइट। अगला नाम है लीना। लीना का मतलब होता है नर्म और नाजुक यानी जेंटल एंड सॉफ्ट। अगला नाम है दानिया। दानिया का मतलब होता है करीब होने वाली या फिर दरिया दिल यानी क्लोज एंड जेनरस। अगला नाम है दुआ। दुआ का मतलब होता है नेमत यानी ब्लेसिंग। अगला नाम है सीरत। सीरत का मतलब होता है करदार और साफ या फिर अंदरूनी खूबसूरती यानी एट्रीब्यूट्स या फिर इनर ब्यूटी। अगला नाम है जन्नत। जन्नत का मतलब होता है बहिश्त यानी पैराडाइज। अगला नाम है ईमान। ईमान का मतलब होता है यकीन यानी फेथ। अगला नाम है आयत। आयत का मतलब होता है अलामत, हदफ, सबूत या फिर मुआजिज़ा के हैं, जबकि इंग्लिश में मार्क, मिरेकल या फिर प्रूफ। अगला नाम है खुदा। खुदा का मतलब होता है सीधा रास्ता या फिर हदायत यानी राइट गाइडेंस। अगला नाम है नुहा। नुहा का मतलब होता है अक्ल या फिर जहानत, जबकि इंग्लिश में इंटेलिजेंस। अगला नाम है निसा। निसा का मतलब होता है औरत यानी वोमेन। अगला नाम है मुबीन। मुबीन का मतलब होता है वाज़ेह, साफ या फिर रोशन के हैं, जबकि इंग्लिश में एविडेंट और क्लियर है। अगला नाम है मरियम। मरियम का मतलब होता है पाक दामन या फिर दोशीज़ा यानी विर्जिन एंड चेस्ट। अगला नाम है फ़ातिमा। फ़ातिमा का मतलब होता है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का नाम है, यानी नेम ऑफ डॉटर ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये थे 15 बेबी गर्ल्स नेम जो कि जिनका जिक्र कुरान में हुआ है। तो आपको ये कैसे लगे? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें and thank you watching for this video.